Hey, namaste everyone and welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे spiritual awakening के बारे में। हर इंसान का अपना ही एक अलग नज़रिया होता है चीज़ों को देखने का। सबकी spiritual journey अलग होती है, राइट? तो आज की वीडियो में मैं अपने नज़रिए से बताऊंगी कि spiritual awakening क्या होती है, कैसी होती है। So without any further delays, let's get into the video. जब हमारी spiritual journey की शुरुआत होती है, जब हम spiritual journey में आते हैं, तो हम बहुत सारी चीज़ों को गहराई से जानते हैं, गहराई से समझते हैं, खुद को गहराई से जानते हैं, खुद को गहराई से समझते हैं। हम भगवान को समझ पाते हैं, भगवान को जान पाते हैं, एक कनेक्शन फील करते हैं भगवान के साथ, universe के साथ, और हमें ऐसा लगता है यही spiritual journey है, यही अवेकनिंग है। पर आपकी रियल spiritual awakening की शुरुआत तब होती है जब आप चेंज को एक्सेप्ट करते हो। spiritual awakening से पहले, spiritual journey से पहले आपकी एक अलग ही लाइफ होती है, टोटली डिफरेंट लाइफ, ओके? पर जब आप spiritual journey में आते हो तो धीरे-धीरे चीज़ें आपके सामने खुलने लगती है, धीरे-धीरे आप चीज़ों को जानते हो, समझते हो, एक गहराई से अपने आप को जानते हो, समझते हो, और अब आपके सामने एक अलग ही रियलिटी है। और अब सवाल ये है कि क्या आप चेंज करोगे, क्या आप खुद को चेंज करोगे, क्या आप आपकी लाइफ को चेंज करोगे? अब जब आपने चीज़ों को गहराई से जाना, समझा, भगवान के बारे में जाना, अपने बारे में जाना, लाइफ के बारे में जाना, बहुत सारी चीज़ों के बारे में आपने जाना, समझा एकदम गहराई से, तो अब सवाल ये उठता है कि क्या आप चेंज लाओगे? क्या आप खुद के अंदर आपकी लाइफ में वो चेंज लाओगे? आपकी जो पहली जो लाइफ थी और अभी जो रियलिटी है आपके सामने, उसमें बहुत डिफरेंस है, right? It's this is totally a new reality. जैसे बोलते हैं new earth, the beginning of new earth, okay? तो क्या आप उस चेंज को लाओगे? क्या आप खुद को बदलोगे? क्या आप आपकी लाइफ को बदलोगे?
तो जब आप उस नई रियलिटी को एक्सेप्ट करते हो, एम्ब्रेस करते हो और अपनी लाइफ में अपने अंदर उस चेंज को लाने की शुरुआत करते हो, तब आपकी spiritual awakening की जर्नी की शुरुआत होती है। चीज़ों के बारे में जानना, समझना सिर्फ यही spiritual journey का पार्ट नहीं है। जब तक आप उस नई रियलिटी को क्रिएट नहीं करते, तब तक आपकी रियल spiritual awakening की जर्नी की शुरुआत नहीं होगी। और ऐसा नहीं है कि भगवान या universe आपको फोर्स करेंगे, ये आप खुद करोगे, ये आप खुद करोगे। और इसीलिए spiritual journey, spiritual awakening इतनी डिफ़िकल्ट लगती है, क्योंकि हमें पुरानी लाइफ, पुरानी चीज़ें, पुरानी हैबिट्स, पुरानी पैटर्न्स सब ब्रेक करना पड़ता है। हम कितने सारे lessons लर्न करते हैं, karmic cycle एंड करते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरते हैं और हमें लगता है ये कितना डिफ़िकल्ट है, कितना पेनफुल है। Yes it's difficult, yes it's painful, पर यही सारी चीज़ें, lessons, karmic cycles, पैटर्न्स, यही सारी चीज़ें आपको प्रिपेयर करती है उस नई रियलिटी को क्रिएट करने के लिए। ये आपको प्रिपेयर करती है, तैयार करती है। जैसे एक स्टूडेंट उसकी एग्ज़ाम के पास होने के लिए तैयारी करता है, ठीक वैसे ही ये जो भी lessons है, कार्मिक साइकिल्स है, पैटर्न्स है, हीलिंग है, ट्रांसफॉर्मेशन है, ये सारी चीज़ें जिसे आप spiritual awakening समझते हैं, वो सिर्फ आपको तैयार कर रही है, प्रिपेयर कर रही है, ताकि आप उस नई रियलिटी को क्रिएट कर पाए जिसे आपने खुद ने डिस्कवर किया है spiritual journey में आने के बाद, चीज़ों को जानने के बाद, पहचानने के बाद, गहराई से जानने के बाद, समझने के बाद। तो spiritual journey में आने के बाद आपके सामने जो नई रियलिटी की ये जो इमेज क्रिएट हुई है, तो जब आप उस नई रियलिटी को क्रिएट करने के लिए कोशिश करते हैं, ट्राई करते हैं, उस चेंज को लाने का प्रयास करते हैं, तब आप रियल spiritual awakening का एक्सपीरियंस करते हैं, क्योंकि आप उस पुरानी लाइफ, पुरानी पैटर्न्स, पुरानी हैबिट, पुरानी रियलिटी को छोड़ के एक नई रियलिटी क्रिएट करते हैं, because now you know better, right?
तो अगर आप आपकी spiritual journey में स्ट्रगल कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि you know इतनी सारी डिफ़िकल्टी, चैलेंजेस, ये सब, it is happening because you are trying to create a new reality, okay? So it's okay. Take your time, take your time, listen to your intuition and just and just walk on the beautiful path of wisdom, light, truth, divinity. Yeah, so that's all I have for this video. I'll see you guys in my next video. Till then, take care and bye-bye.